Unit science class ten chapter twelve का पार्ट 15 है और इसके पहले के पार्ट्स को तो आप ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि वहाँ पे मैंने बताया है आपको कि इस प्रकार से सीरीज में हम लोगों ने रजिस्टर को कंबाइन किया था और किस प्रकार से पैरेलल में रजिस्टर को हम लोगों ने कंबाइन किया था। तो आप देखेंगे कि यदि सीरीज में रजिस्टर्स को कंबाइन किया जाता है या फिर बोलें कि घर के अलग-अलग अप्लायंसेज को सीरीज में लगाया जाता है या कोई बल्ब को सीरीज में लगाया जाता है तो उसके क्या फ़ायदे नुकसान हो सकते हैं, या फिर किसी को, किसी रजिस्टर को हम लोग पैरेलल में लगाते हैं तो उसके क्या फ़ायदे नुकसान हो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये पैरेलल में इस प्रकार से रजिस्टर्स को सजाया जाता है या किसी बल्ब को आप सजा सकते हैं घर में। और इस प्रकार से देख सकते हैं कि यहाँ सीरीज में बल्ब को लगा सकते हैं, सीरीज में अपने अप्लायंसेस को लगा सकते हैं। तो क्या फ़ायदा और नुकसान होता है वही हम लोग पढ़ने वाले हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। We have seen that in a series circuit the current is constant throughout the electric circuit. तो मैंने आपको बार-बार बताया है कि जो जो छोटे-छोटे बात थे आपको याद रखने हैं, क्योंकि इसी से आपको नेक्स्ट चैप्टर में और इस चैप्टर में भी बहुत सारे एप्लीकेशंस पढ़ने होते हैं। तो हम लोगों ने तीन चार बात यहाँ से पढ़ा था। पहला कि यदि एक छोर दूसरे छोर से इस प्रकार ज्वाइंट हो तो ये सीरीज होगा। दूसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि यहाँ थ्रू आउट जो सीरीज है उसमें करंट का मान क्या होता है, एक ही होता है। मान लीजिए कि यहाँ से पाँच एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है तो इससे भी पाँच एम्पियर, इससे भी पाँच ही एम्पियर और इससे भी पाँच ही एम्पियर का करंट फ्लो होगा। इसका मतलब है कि थ्रू आउट सर्किट आप एमीटर को यहाँ जोड़ दें, यहाँ जोड़ दें, कहीं भी जोड़ दें, ये पाँच एम्पियर का ही करंट बताएगा। इसके बाद हम लोगों ने यह पढ़ा था कि इस सभी का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, अलग-अलग। मतलब कि मान लीजिए कि आर वन वन ओम है, ये है फाइव ओम और ये क्या है आपका टेन ओम है। तो सबका यहाँ पर आप देखें कि रेजिस्टेंस क्या है अलग-अलग, तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस भी क्या होगा अलग-अलग। ये हो गया वी वन, ये हो गया आपका वी टू और ये क्या हो गया आपका वी थ्री. इस प्रकार से आप देखेंगे कि इनमें अंतर होता है। तो ये छोटे बात, छोटे-छोटे बात मैंने बताए थे कि आपको याद रखने हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि यदि सीरीज में जोड़ा जाए तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो मान लीजिए सीरीज में तीन बल्ब को इस प्रकार से आपने जोड़ा है, तो जब यदि सीरीज में तीन बल्ब को आपने जोड़ा है तो करंट जब पास होता है तो पहले में से होके दूसरे में जाता है, दूसरे में से होके तीसरे में जाता है। और मान लीजिए कि आपका एक बल्ब फ्यूज हो जाता है, इस प्रकार से एक बल्ब क्या हो गया, फ्यूज हो गया, तो यहाँ से तो कनेक्शन टूट गया और जैसे ही यहाँ से कनेक्शन टूटेगा नेक्स्ट आगे वाला बल्ब भी यहाँ पर नहीं जलेगा। इसका मतलब है कोई भी यदि बल्ब यहाँ फ्यूज हो जाता है तो सर्किट या बोलें कि विद्युत परिपथ क्या हो जाता है, टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है, जिस कारण से आप देखेंगे कि अब ये क्लोज सर्किट नहीं हो जाए, नहीं रहेगा और ये ओपन सर्किट हो जाएगा। इस कारण से यहाँ पर फ्लो ऑफ करंट नहीं होगा। ये तो पहला प्रॉब्लम है। जैसे कि यहाँ आपके बुक में भी बताया गया है, आप देख सकते हैं, if you have used fair, uh, fairy lights to decorate buildings on festivals, on marriage celebrations, ये पहले के ज़माने में इस प्रकार से लगे रहते थे, जिसको हम लोग झालर कहते थे। तो वहाँ पर क्या होता था, you might have seen the electrician spending lot of time in trouble locating and replacing the dead bulb. Each has to be tested to find which has fused और गॉन। तो उस टाइम में एक लरी में इस प्रकार से बल्ब लगा रहा करता था और यदि एक, ये सब सीरीज में ज्वाइंटेड होते थे, तो यदि एक बल्ब भी फ्यूज हो जाता तो ये पूरा लरी फिर काम करना बंद कर देता था। तो यह है सीरीज का प्रॉब्लम। ये तो पहला हम लोगों ने प्रॉब्लम देखा कि यदि सीरीज में यदि आप अपने बल्ब्स को लगा रहे हैं, कंपोनेंट्स को लगा रहे हैं, तो यदि एक में प्रॉब्लम आता है तो उसके बाद कोई भी आपका काम नहीं करेगा। आगे कुछ और बात देखते हैं हम लोग। अब देखिए, यदि सीरीज में लगाया गया है तो यहाँ मान लीजिए कि आपको एक बल्ब लगाया गया है और यहाँ कोई हैवी अप्लायंस लगाया गया है मान लीजिए, तो यदि आप सीरीज में लगा रहे हैं तो आपको तो पता है कि सब में करंट एक ही प्रवाहित हो रहा है, जबकि अकॉर्डिंग टू अप्लायंस आपको करंट का क्या आवश्यकता है, किसी में कम आवश्यकता है, किसी में क्या आवश्यकता है, ज़्यादा आवश्यकता है। तो सीरीज में लगाने में यही प्रॉब्लम होगा कि सभी में करंट का मान क्या होगा, एक ही प्रकार से जाएगा। किसी को कम चाहिए तो उसमें ज़्यादा जाएगा करंट, किसी को ज़्यादा करंट चाहिए तो उसमें कम करंट जाएगा, तो ये एक प्रॉब्लम आएगा। और मेन जो प्रॉब्लम है इसका कि यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस सबका अलग-अलग होगा। हम लोग जानते हैं कि यूजुअली घरों में जो अप्लायंसेस लगाए जाते हैं, जो भी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स लगाए जाते हैं, या बोले कि इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस लगाए जाते हैं, उनमें 220 वोल्ट फिक्स किया जाता है कि वो 220 वोल्ट पर काम करेंगे। तो बेसिकली जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स इंडिया में आते हैं वो 220 वोल्ट पर काम करते हैं। तो यदि आप इसको सीरीज में आपने इसे लगाया है तो यहाँ आप देखेंगे कि सब जितने भी अप्लायंसेज आपने लगाए हैं उनका पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, उनको अलग-अलग पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा। यहाँ we one मिलेगा, यहाँ we to मिलेगा और यहाँ पर क्या मिलेगा, we three मिलेगा। मतलब यदि आप ओवरऑल 220 वोल्ट दे रहे हैं तो ये तीनों में 200 वोल्ट प्रवाहित नहीं होगा। कहने का यह मतलब है कि 220 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस तीनों को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि सीरीज में जोड़ने में क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है। अब हम लोग बात करते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन की। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पैरेलल कॉम्बिनेशन बनाया गया है।
जबकि आप पैरेलल कॉम्बिनेशन में यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ मान लीजिए तीन R one, R two, R three resistor इस प्रकार से लगाया पैरेलल में, तो तीनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, एक, मतलब कि तीनों को एक ही प्रकार का पोटेंशियल डिफरेंस मिलता है। दूसरा, यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा था ये है I one, ये है आई टू और ये क्या है I three, मतलब इन दोनों छोरों पर पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहेगा। R one, R two, R three अलग है, इसी के कारण इनका I one, I two, I three भी क्या होगा, अलग होगा। तो ये I one, I two, I three मतलब कहें कि करंट का मान किसके अनुसार होगा, तो ये जो रेजिस्टर्स है उसके अनुसार होगा। मतलब कि यदि इसका रेजिस्टेंस कम है या ज़्यादा है उस हिसाब से यहाँ पर करंट का मान होगा। तो आप देख सकते हैं कि अलग-अलग जो कंपोनेंट्स लगाए जाएँगे उसके अकॉर्डिंग उनको क्या मिलेगा, करंट मिलेगा। On the other hand, a parallel circuit divides the current through the electrical gadget. The total resistance in a parallel circuit is decreased as per यहाँ पर जैसे दिखाया गया था। This is helpful particularly when each gadget has different resistance and require different current to operate properly. तो इस प्रकार से आपने देखा कि यदि हम लोगों ने पैरेलल में लगाया गया है तो जिस जैसा जैसा इसका रेजिस्टेंस है उस हिसाब से इसको क्या मिल रहा है, करंट करंट मिल रहा है। जैसे इसको I one मिल रहा है, इसको आई टू मिल रहा है, इसको I three मिल रहा है। इसका मतलब है कि डिवाइस के अनुसार, गैजेट के अनुसार इसको करंट यहाँ पर फ्लो हो रहा है, तो ये ज़्यादा बेहतर होता है। इसके बाद देखिए इसका और क्या फ़ायदा हुआ। मान लीजिए कि यहाँ पर एक जो अब आपका गैजेट है काम करना बंद कर रहा है, चूंकि ये सीरीज में तो है नहीं, तो अदर टू गैजेट्स को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मान लीजिए कि बल्ब ही आपने लगाया है तो एक बल्ब फ्यूज होता है तो दो बल्ब को कोई उससे प्रॉब्लम नहीं होता है। इसके साथ ही इनके पोटेंशियल डिफरेंस तीनों के बीच का सेम है, मतलब कि ये तीनों अलग-अलग पोटेंशियल डिफरेंस पर काम कर रहे हैं, एक दूसरे से इनको लेना देना नहीं है। तो ये कुछ फायदे हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन के। तो क्या सीरीज कॉम्बिनेशन का कोई फायदा नहीं है? नहीं, ऐसा बात नहीं है, सीरीज का भी फायदा है। घर में फ्यूज जो लगाए जाते हैं वो सीरीज में ही लगाए जाते हैं, तो वो मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा कि इस, किस प्रकार से सीरीज में भी लगाने से बहुत फ़ायदे हो सकते हैं या फिर इसका किस प्रकार से हम लोग उपयोग कर सकते हैं। तो आगे हम लोग पढ़ेंगे heating effect of electric current. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।